हेलो दोस्तों, welcome everyone to dear mitroo. तो दोस्तों आज का हमारा टॉपिक जो है वो है steps of financial planning. Financial planning का एक वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दिया है जिसमें मैं उनका फैक्टर्स बता रही हूँ। अब हम लोग ये देखते हैं कि जब भी हम फाइनेंशियल प्लान करते हैं तो हमको कौन कौन से स्टेप्स से गुजरना पड़ता है ताकि हम अपने ऑब्जेक्टिव तक पहुँच सके। ठीक है, तो सबसे पहला स्टेप हम लोग का है डिटरमाइनिंग फाइनेंशियल ऑब्जेक्टिव। मतलब हम लोग का मेन गोल क्या है, हम लोग को कहाँ पे पहुँचना है, ये हम लोग को सबसे पहले सेट करना पड़ेगा। डेफिनेटली गोल के बिना हमारा कोई काम नहीं चलता। इवन अभी आप एग्ज़ाम्स देने बैठ रहे हो या बैठने जाओगे तो आपका भी एक पर्टिकुलर गोल होगा कि हमको इतना परसेंटेज चाहिए या इतना एस जी पी ए चाहिए। इवन आप टी वाई बी कॉम तक पहुँचे हो तो भी एक कुछ गोल सोच के ही पहुँचे होंगे ना कि हाँ हमने बैचलर हमको बैचलर कंप्लीट करना है, हम ये करेंगे, आगे फ्यूचर का भी आप सोच के रखे हो तो उस गोल के हिसाब से आप सारे प्लान करते हो, है ना। तो वही चीज़ हमारा यहाँ पे दिया हुआ है। सबसे पहला काम क्या रहता है, गोल डिसाइड करो कि हमको कहाँ तक पहुँचना है। अब वो गोल जो है वो दो टाइप में हो सकते हैं, शॉर्ट टर्म गोल हो सकता है या लॉन्ग टर्म गोल हो सकता है। तो फाइनेंशियल प्लान जो है अगर लॉन्ग टर्म गोल है तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से फंड लेगा और अगर शॉर्ट टर्म गोल है तो शॉर्ट टर्म के हिसाब से फंड लेगा। ठीक है, फिर सेकंड हम लोग का है review of problem. Review of problem का मतलब होता है जब भी हम प्लान बनाते हैं तो उसके बीच में बहुत सारे प्रॉब्लम आते हैं, है ना। आपने भी देखा होगा, आप अभी तक जितने प्लान बनाए कोई प्लान ऐसा नहीं होगा जिसके बीच में आपको प्रॉब्लम आई ही नहीं होगी। तो सेम चीज़ यहाँ पे भी रहती है कि अगर हमने टारगेट सेट कर दिया तो उसके बीच में भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं। तो कंपनी का जो फाइनेंशियल मैनेजर रहता है उसको ये देखना पड़ता है कि कौन कौन सी प्रॉब्लम आ सकती है और उसका उसके पास निवारण है कि नहीं। अगर उसके पास कुछ सोल्यूशन होगा तो वो फंड को रेस कर सकता है, अगर नहीं तो उस फंड को उसको वहीं पे छोड़ देना पड़ेगा। ठीक है, ये हमारा क्या हो गया, सेकेंड स्टेप हो गया। फिर थर्ड स्टेप हम लोग का दिया हुआ है estimating capital requirement. Estimating capital requirement का मतलब होता है कि कितना कैपिटल कंपनी को नीड है, मतलब बहुत ज़्यादा ह्यूज अमाउंट ज़रूरत है कि शॉर्ट टर्म। अगर ह्यूज अमाउंट ज़रूरत है तो हमारे ऑप्शंस अलग रहते हैं, अगर शॉर्ट टर्म के अमाउंट की ज़रूरत है तो हमारे ऑप्शंस अलग रहते हैं। तो कंपनी को यही डिसाइड करना पड़ता है कि पैसे कितने चाहिए, कहाँ से रेस कर सकते हैं। ठीक है, ये तीन हमारे बेसिक स्टेप हुए जिसमें हम सिर्फ क्या कर रहे हैं, हम सिर्फ हम लोग को कितना फंड चाहिए वो हम लोग देख रहे हैं। फोर्थ स्टेप हम लोग का है selecting proper source of fund. अब एक बार हम लोग का फंड डिसाइड हुआ, हमको ये पता चल गया हमको भाई इतने इतने अमाउंट की ज़रूरत है, तो हम लोग क्या करेंगे, उसके बाद हम सोर्स ढूंढने की कोशिश करेंगे। सोर्स का मतलब है हमको ये पैसे कहाँ से मिल सकते हैं, इक्विटी शेयर से, प्रेफरेंस शेयर से, डिबेंचर से, सबके पास से हम इधर उधर ढूंढेंगे, फिर उनको कितना पैसा पे बैक करना है वो भी चेक करेंगे और उसमें से जो सूटेबल हमारी कंपनी के लिए रहेगा हम वो सिलेक्ट करेंगे। ठीक है, फिफ्थ हम लोग का है ऑब्टेनिंग फंड। अब जैसे हम लोगों ने सिलेक्ट कर दिया पर्टिकुलर कोई चीज़, जैसे कि हमने इक्विटी शेयर सिलेक्ट कर दिया, तो इक्विटी शेयर सिलेक्ट करने के बाद ऐसा नहीं कि हमारा काम वहीं पे ख़त्म हो गया, हम सामने वाले को बोले भाई तू मेरे को पैसे दे दे और उसने दे भी दिए, नहीं, ये गलत है। उसके बीच में भी बहुत सारे काम रहते हैं, मतलब हमको वहाँ पे पर्टिकुलर जाना पड़ता है, उनके जो कमीशंस वगैरह वो देने पड़ते हैं, कुछ प्रोसीजर्स कंप्लीट करनी पड़ती है, उसके बाद ही हमको वो फंड मिल सकता है। जैसे आप लोन लेने जाते हो तो लोन भी आपको डायरेक्ट नहीं मिलता, आपको क्या करना पड़ता है, सारे प्रोसीजर को गो थ्रू करना पड़ता है। मोस्ट प्रोबेबली इसके अंदर एक महीना से दो महीना चला जाता है। सेम चीज़ इसके अंदर भी, हमारी कंपनी के अंदर भी रहता है कि अगर हम कोई फंड रेस करना चाहते हैं तो हमको कोई डायरेक्ट नहीं देगा, हमको उसके प्रोसेस के थ्रू जाना पड़ेगा। अब मैंने सिर्फ यहाँ पे इक्विटी शेयर्स का बताया, तो वैसे डिबेंचर और प्रेफरेंस शेयर्स का भी होता है, कुछ प्रोसीजर्स रहते हैं उसको हम लोग को कंप्लीट करने ही पड़ते और उसके बाद ही हम लोग को वो पैसे मिल सकते हैं, ठीक है। फिर लास्ट हम लोग का स्टेप है determining policies and procedure to use of fund. मतलब हम लोग को ये बताया जाता है कि हमको क्या करना है। अब पैसे हम लोग को मिल गए तो उस पैसे को हम पे कैसे करेंगे, फिर उसको ऑन टाइम क्या रहेगा, कब तक हम उसको पे करेंगे, ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस रहते हैं। तो वो सारे क्वेश्चन जो है पहले से हम लोग सेट कर देते हैं, उसका सोल्यूशन आंसर जो है वो भी ऑलरेडी हम लोग बता देते कि भाई हम लोग ने आपके पैसे लिए हैं तो हम इतने इतने टाइम पे हमको पैसे दे देंगे। फॉर एग्जाम्पल हमने अपने इक्विटी शेयर्स लिया है तो इक्विटी शेयर होल्डर को हम बोल देंगे कि हम लोग दो से तीन साल के अंदर आपके पैसे रिफंड कर देंगे। तो वो दो से तीन साल के अंदर जो प्रॉफिट होगा वो तो हम लोग को शेयर होल्डर को देना ही है, लेकिन उसके बाद हम लोग को उनकी जो अमाउंट ली हुई है वो पे कर देनी है, है ना। सेम चीज़ हम लोग को डिबेंचर और प्रेफरेंस शेयर्स का भी करना है। अगर प्रेफरेंस शेयर से हम लोग पैसे ले रहे हैं उधारी पे तो उस टाइम पे हमको उनको डिविडेंड पे करना है, भले हमारी कंपनी को प्रॉफिट हो रहा है लॉस हो रहा है, उनसे उनका कुछ लेना देना नहीं है। उन्होंने हमको पैसे दिए हैं हमारे नीड पे तो हमको उनको डिविडेंड देना कंपलसरी है। तब तक हम लोग डिविडेंड देंगे जब तक हमारी टाइम लिमिट ख़त्म नहीं होती। जिस टाइम पे हमारी टाइम लिमिट ख़त्म हो गई उस टाइम पे उनका जो रियल अमाउंट है हमको उनको रिटर्न करना पड़ता है। तो ये कुछ टाइप की पॉलिसीज़ या प्रोसीजर्स रहते हैं जब भी हम फंड यूज़ करते हैं। सब कंपनी की अपनी अपनी पॉलिसीज़ रहती है, तो जो कंपनी जैसे चलती है उस हिसाब से वो उनको इक्विटी शेयर्स वगैरह इशू करती है। तो दोस्तों ये हमारे पूरे स्टेप्स है हमारे financial planning के, बहुत ही इजी स्टेप्स है, पढ़ने में भी इजी है। अब एक बार रीड आउट कर लेना, ये आंसर्स याद कर लेना और जो आपके एग्जाम में ये क्वेश्चंस आ गया तो आप उसको अच्छे से अटेंड कर लेना। तो दोस्तों अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है, आपको समझ आ रहा है तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करना और dear mitroo को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।